सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ Windows 11 की एक प्रॉब्लम के बारे में। अगर आप लोग Windows 11 first time install कर रहे हैं और इंस्टॉल करते टाइम आप लोगों के पास इंटरनेट नहीं है तो आप लोगों के सामने जो लास्ट में विंडो इंस्टॉल के टाइम पे कॉन्फ़िगरेशन रन होती है उसमें एक प्रॉब्लम आती है कि let's connect to the WiFi, या आप नेटवर्क से कनेक्ट करने के लिए जब आपको Windows 11 बोलता है तो आप वहाँ पर फंस जाते हैं कि आपके पास अगर नेटवर्क नहीं है तो आगे कैसे कॉन्फ़िगर करना है। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बिना किसी इंटरनेट के आप लोग Windows 11 को कैसे कॉन्फ़िगर कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम अभी आप लोग फेस कर रहे हैं और इसको सॉल्व करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है। करना है आपको शिफ्ट के साथ में F10 को प्रेस, और F10 press करने के बाद फ्रेंड्स आप लोगों के सामने आ जाएगा एक ब्लैक विंडो जो होता है हमारा Cmd command prompt. So friends, Cmd command prompt open होने के बाद आप लोगों को टाइप करना है जो कमांड, वो अभी आपको मैं बता रहा हूँ इस डिस्प्ले पर, और आप लोगों को अगर समझ में ना आए तो आप लोग डिस्क्रिप्शन पे भी ये कमांड चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर चलिए टाइप करते हैं कमांड जो है कि फ्रेंड्स ये कमांड पूरी कैपिटल लेटर में टाइप करिएगा और सेम बिल्कुल ऐसी टाइप करिएगा तभी ये वर्क करेगी। ये है double O B E backward slash bypass N R O, और इसके बाद आप जैसे एंटर करेंगे वो आपकी कमांड जो है वो सक्सेसफुली रन कर जाएगी और आपका सिस्टम जो है वो एक बार रिस्टार्ट हो जाएगा। रिस्टार्ट होने के बाद फ्रेंड्स हमारा जो कॉन्फ़िगरेशन है वो दोबारा से रन हो जाएगा। वो कैसे होना है इसके लिए आप लोग अभी सिस्टम पे बने रहिएगा और स्टेप बाय स्टेप आगे भी फॉलो करिएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा सिस्टम फिर से रिस्टार्ट हो चुका है और रिस्टार्ट होने के बाद यहाँ पर हमें अपनी लोकेशन सर्च करनी है, मतलब कहाँ से आप लोग पीसी यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद आप लोगों को जो, अ, कीबोर्ड का सेटिंग है वो करना है और बेसिक सेटिंग्स हैं फ्रेंड्स यहाँ पर, जैसे कि हम लोग बाकी विंडो इंस्टॉलेशन में करते हैं, जैसे कि हम लोग Windows 10 में करते हैं। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये ऑप्शन फिर से आ गया। तो यहाँ पर पहले ये ऑप्शन नहीं आता था कि I don't have internet, तो यहाँ पर आप लोग टिक करेंगे और कंटिन्यू करेंगे और यहाँ पर आपका विंडोज़ जो है वो आगे बढ़ जाएगा। I agree पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप लोग इससे अपना जो पीसी का नाम रखना चाह रहे हैं वो पीसी का नाम यहाँ पर सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट कर देंगे। पासवर्ड सेट करना है तो आप लोग यहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग ऐसे भी नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद दोबारा नेक्स्ट कर देंगे एक बार फिर से, और यहाँ पर हमारा जो कॉन्फ़िगरेशन है वो कंप्लीट हो गया है। बस हमारा विंडो बहुत जल्दी ओपन होने वाला है। इसी तरीके से फ्रेंड्स आप लोग स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा जब आप अपनी विंडो में अगर ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। और इसके बाद भी अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मुझसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर कुछ ना कुछ सोल्यूशन आप लोगों को ज़रूर दूंगा। यहाँ पर फ्रेंड्स अभी कुछ मिनट्स की ये लोडिंग चल रही है फ्रेंड्स, बस हमारा विंडो जो है वो फाइनली इंस्टॉल हो चुका है। बस यहाँ पर इसके बाद हमारा विंडो ओपन होने वाला है।
फ्रेंड, जब तक ये कॉन्फ़िगरेशन चल रही है, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी सही वीडियोस मिलती रहती हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा विंडो फाइनली ओपन हो चुका है। इसी तरीके से आप लोग भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे अगर आप बिल्कुल सेम तरीके से वीडियो को फॉलो करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो देख के अगर आप लोगों को Windows 11 सक्सेसफुल इंस्टॉल हो गई है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और बाकी अगर आप लोग किसी और तरीके की प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं वो मुझसे आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।